नमस्ते दोस्तों, आज हम गुप्त साम्राज्य के बारे में चर्चा करेंगे। गुप्त साम्राज्य का इतिहास 319 से 550 ईसा पूर्व के बीच माना जाता है। इस समय को प्राचीन इतिहास की स्वर्ण युग कहा जाता है, क्योंकि इस दौरान गुप्त साम्राज्य ने उत्कृष्ट प्रगति की। गुप्त साम्राज्य के संस्थापक श्री गुप्त थे। इस साम्राज्य के दो राजधानी थीं, पाटलिपुत्र और उज्जैन। गुप्त साम्राज्य के संस्थापक श्री गुप्त होने के बावजूद प्रथम शासक चंद्रगुप्त एक थे। उन्हें वास्तविक संस्थापक के रूप में माना जाता है। चंद्रगुप्त एक 319 से 335 ईसा पूर्व तक राज्य करते थे। उस समय दिनार नामक एक सोने का सिक्का चलता था। चंद्रगुप्त एक ने अपनी पत्नी लिच्छाभी राजकुमारी कुमार देवी के साथ विवाह किया था। लिच्छाभी नेपाल में स्थित थीं। चंद्रगुप्त एक अपनी पत्नी को प्रेम करने के कारण उनकी पत्नी के नाम पर एक सोने का सिक्का चलाते थे, जिसका नाम था कुमार देवी गोल्ड कॉइन। बाद में चंद्रगुप्त एक को महाराजाधिराज का उपाधि प्राप्त हुआ। फिर उनका पुत्र समुद्रगुप्त आया। समुद्रगुप्त ने 335 से 380 ईसा पूर्व तक शासन किया। संपूर्ण गुप्त साम्राज्य के बीच समुद्रगुप्त सबसे शक्तिशाली थे। आपने शायद फ्रांस के राजा नेपोलियन के बारे में सुना हो। यदि नहीं सुना है तो कमेंट करें, मैं आगे नेपोलियन के बारे में वीडियो बनाऊंगा। नेपोलियन का उल्लेख इसलिए किया गया क्योंकि राजा समुद्रगुप्त के समान थे। वास्तव में समुद्रगुप्त को कई बार भारत का नेपोलियन कहा गया। समुद्रगुप्त की दरबार में एक महान कवि हरिसेन थे। कवि हरिसेन कोई साधारण व्यक्ति नहीं थे। उन्होंने इलाहाबाद पिलर या प्रयाग पिलर बनाया था। इस पिलर को प्रयाग प्रशस्ति भी कहा जाता है। प्रशस्ति का अर्थ है प्रशंसा। प्रयाग प्रशस्ति संस्कृत में लिखा गया था। संस्कृत में गुप्त साम्राज्य की मुख्य भाषा संस्कृत थी। समुद्रगुप्त ने नगद मुद्रा का प्रचलन शुरू किया। उन्होंने पहले महाराजाधिराज का उपाधि ग्रहण किया और बाद में कविराज का उपाधि भी ग्रहण किया। उन्होंने और भी दो सिक्के चलाए, अश्वमेधा और भीमनाभाम। तो दोस्तों, यह था गुप्त साम्राज्य का हिस्सा एक। आगे की वीडियो में हम हिस्सा दो पर चर्चा करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें।